Hello guys, welcome to your YouTube channel pupil teacher. तो आप सभी को पता है कि हम आजकल jbt tet की प्रेपरेशन कर रहे हैं। तो jbt tet की प्रेपरेशन के रिगार्डिंग हमने एक बैच बनाया है जो कि हमारा बैच नंबर टू है, जिसकी फ़ीस हमारे पास फोर हंड्रेड रुपीज़ रहने वाली है और बैच की जो स्टार्ट होने वाला है वो ट्वेंटी मार्च से स्टार्ट होने वाला है, इसलिए आप ट्वेंटी मार्च से पहले पहले अपनी एडमिशन करवा लें। लास्ट फिफ्टी सीट्स हमारे पास अवेलेबल है और मेरा व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, आप इस पे मुझे पर्सनली मैसेज कर देना और अपनी सीट को बुक कर लेना। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश का मॉडल टेस्ट पेपर जो कि आपको हेल्प करेगा आपके टेट के लिए। तो वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, can you speak dash Spanish. अगर हम यहाँ पे बात करते हैं स्पेनिश, आखिर इससे पहले कौन सा आर्टिकल यूज़ होगा हमारा। आपने एक बात ध्यान देना, अगर कभी कोई भी लैंग्वेज के नेम आते हैं, जैसे कि इंग्लिश हो गया, हिंदी हो गया, मराठी हो गया, तेलुगु हो गया, स्पेनिश हो गया, जर्मन हो गया, तो उनसे पहले हम कोई भी आर्टिकल यूज़ नहीं करते हैं। It means यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन डी है वो बिल्कुल सही है, नो आर्टिकल। अगर आपको कहीं पे भी लैंग्वेज का नेम आ जाता है, याद रखना लैंग्वेज का नेम, तब आप कोई आर्टिकल यूज़ नहीं करोगे, बट लैंग्वेज से पहले अ आर्टिकल यूज़ होगा आपका, इसका ध्यान देना आपने। कई बार कंफ्यूजन हो जाती है कि लैंग्वेज से पहले भी आप कोई आर्टिकल यूज़ नहीं करते, बट नेम ध्यान रखना आपने, जैसे कि इंग्लिश हो गया, ये एक लैंग्वेज है, संस्कृत हो गया, ये आपकी एक लैंग्वेज है, तो इनसे पहले कोई आर्टिकल आपका यूज़ नहीं होगा। तो अगर हम बात करते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी हमारा आर्टिकल से पूछा गया है और सबसे रिपीटेड और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन है आपके पास, दिस इज डैश बुक. आखिर जो यहाँ पे बुक है इसके साथ आपका कौन सा आर्टिकल यूज़ होगा। तो यहाँ पे आपका जो आर्टिकल यूज़ होगा वो होगा a article, this is a book. और अगर हम एन आर्टिकल की बात करते हैं, वो आप सभी को पता है, अगर कहीं पे वॉवल साउंड्स आती है या फिर एच साइलेंट होता है तब हम एन आर्टिकल का यूज़ करते हैं। अगर कोई प्रॉपर या डेफिनेट कोई थिंग या पर्सन या प्लेस को पॉइंट आउट किया गया होता है तो हम द आर्टिकल का यूज़ करते हैं, बट यहाँ पे नहीं था ऐसा कोई पॉइंट आउट प्रॉपरली, तो यहाँ पे ए आर्टिकल यूज़ हुआ आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, तो ये भी आपका आर्टिकल से है, the is called the dash article. जो आपका द आर्टिकल है आखिर वो कौन सा आर्टिकल कहलाता है। आपने हमेशा ध्यान रखना, आर्टिकल्स आपके पास दो तरह के होते हैं, एक डेफिनेट और एक इनडेफिनेट। अगर हम बात करते हैं द आर्टिकल, तो द आर्टिकल हमारा डेफिनेट आर्टिकल है। इट मीन्स यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन ए है वो बिल्कुल सही है, डेफिनेट आर्टिकल। अगर हम बात करते हैं ए और एन, ए और एन आपके इनडेफिनेट आर्टिकल कहलाते हैं। ये क्वेश्चन भी आपसे बहुत बार पूछा जाता है कि कई बार पूछा जाता है कि इनडेफिनेट आर्टिकल कौन सा है, तो ध्यान रखना ए और एन आपका इनडेफिनेट आर्टिकल है। अगर आपसे कभी पूछा जाता है कि डेफिनेट आर्टिकल कौन सा है तो वो आपके पास द है। या फिर पूछा जाता है कि जो आर्टिकल्स है आखिर वो कितने टाइप्स के होते हैं, तो आर्टिकल्स हमारे पास दो टाइप्स के होते हैं, डेफिनेट और इनडेफिनेट। इस बात को आपने ध्यान में रखना।
नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं क्वेश्चन की, तो ये वाला क्वेश्चन भी हमारे पास आर्टिकल से रिलेटेड पूछा गया है। तो क्वेश्चन है आपके पास which is dash longest river in the America. अगर हम बात करते हैं यहाँ पे लॉन्गेस्ट, इससे पहले कौन सा आर्टिकल यूज होगा, तो एक बात हमेशा ध्यान रखना, आपके पास जहाँ कहीं भी सुपरलेटिव डिग्री यूज होती है, जैसे कि लॉन्गेस्ट, स्मॉलेस्ट, डार्केस्ट, बेस्ट, यानी कि E S T word add हो जाता है किसी भी चीज़ में, फिर उससे पहले हमेशा द आर्टिकल यूज़ होता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, द आर्टिकल. आपको कहीं पे भी दिखता है सुपरलेटिव डिग्रीज लगी है तो वहाँ पे हमेशा द आर्टिकल का यूज़ करना। जैसे कि अगर बेस्ट होगा तो बेस्ट से पहले भी द आर्टिकल यूज़ होगा, वाइजेस्ट होगा, स्मॉलेस्ट होगा, स्वीटेस्ट होगा, उनसे पहले भी हमेशा आपका द आर्टिकल यूज़ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये हमारा नरेशन का है। आपने यहाँ पे choose indirect speech from the given option. Question है आपके पास I said inverted comma start, आपकी स्पीच शुरू हो गई है, ही डिड इट. अगर हम डिड की बात करते हैं, ये हमारे पास कौन सी फॉर्म आती है, ये हमारे पास सेकंड फॉर्म आती है। हमारे पास रूल है सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म कहीं भी आती है, हम वहाँ पे क्या है हैड का यूज़ करते हैं और साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होगी। हमने अब देखना है कि आखिर यहाँ पे ऑप्शन में आपके पास हैड का यूज़ कहाँ हुआ है। अगर हम देखते हैं ऑप्शन डी बिल्कुल सही, ऑप्शन डी में आपके पास हैड का यूज़ हुआ है और सेड आपको पता है वो चेंज होता है सेड दैट में। आई सेड आपका चेंज हो गया सेड दैट में, आई सेड दैट ही, ही के बाद क्या यूज़ हुआ आपका हैड और डू की फॉर्म लग गई आपके पास थर्ड, यानी कि डन इट। तो ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। आपने बस रूल को ध्यान रखना, जैसे कि आपको पता है वर्ब की सेकंड और थर्ड फॉर्म कहीं पे भी यूज़ होती है, हम हमेशा वहाँ पे हैड को फाइंड आउट करेंगे सबसे पहले अपने ऑप्शन में। नेक्स्ट काम हमारा रहेगा वर्ब की थर्ड फॉर्म को देखना। फिर हम देखते हैं कि जो सेड है क्या वो सेड दैट में चेंज हुआ है, कहीं टोल्ड दैट तो नहीं लिखा गया। इस तरह से आपने नरेशन वाले क्वेश्चन को चेंज करते रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन ये फिर से हमारे पास नरेशन से आया है, choose indirect speech from the given options. He said inverted comma start, यानी कि आपकी जो स्पीच है वो स्टार्ट हो गई है। Handsome is that handsome does. अगर आप इस सेंटेंस को देखे जाए तो ये हमारे पास एक ऐसा सेंटेंस है जो कि हमारे पास सच्चाई बताई गई है, ठीक है। हमारे पास एक रूल है, आपके पास सच्चाई यानी कि जो रियलिटी होती है, ट्रुथ होता है, या फिर आपके पास कोई प्रोवर्ब्स होते हैं, या फिर कोई आपकी हैबिट्स है, या फिर कोई हिस्टोरिकल इवेंट्स या हिस्ट्री है, वो आपकी एज इट इज़ सेम रहती है। आपका जो स्पीच है, जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर आपकी स्पीच होती है वो बिल्कुल सेम रहती है। अगर वहाँ इसका यूज़ हुआ है तो ऑप्शन में भी आपने इसका यूज़ देखना है। अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ है तो फर्स्ट फॉर्म देखना, सेकंड फॉर्म वर्ब भी यूज़ हुई तो सेकंड फॉर्म हम देखते हैं, थर्ड फॉर्म यूज़ होगी तो थर्ड फॉर्म देखते हैं। बाकी इसका यूज़ होगा तो इस देखते हैं, आर होगा तो आर देखते हैं, वॉज होगा तो वॉज, वर होगा तो वर। अब अगर हम देखते हैं ही सेड, आपको पता है ही सेड काय में चेंज होता है आपका, ही सेड that. अब देखो सेड that, said that दो ऑप्शन में, एक ऑप्शन बी एक ऑप्शन डी। अब अपनी जो स्पीच है उसको पढ़ो, handsome is that handsome does, यानी कि इसका यूज हुआ है। अब आप देखो इसका यूज बी में हुआ है या फिर डी में। अगर हम देखते हैं डी में आपके पास वॉज का यूज हुआ है, ये आपका बिल्कुल गलत हो गया क्योंकि यहाँ पे आपका कोई भी चेंज नहीं होगा, जो स्पीच है बिल्कुल सेम रहेगी है। तो ऑप्शन जो बी है आपका वो बिल्कुल सही है, he said that handsome is that handsome does. अगर हम डज की बात करते हैं तो डज का डज सेम रहा है, हैंडसम का हैंडसम सेम रहा है, इसका इस सेम रहा है, यहाँ पे कोई चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन नंबर बी है बिल्कुल सही है। इसी तरीके से आपने अपने जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उनको सॉल्व करते रहना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास फिर से आर्टिकल से आया है, I have lost dash ten rupee note. तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं टेन, तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, कॉन्सोनेंट साउंड आ रही है। तो यहाँ पे हम जो यूज़ करेंगे वो ए का यूज़ करेंगे, I have lost a ten rupee note. तो यहाँ पे ऑप्शन भी बिल्कुल सही है। अगर यहाँ पे लिखा होता I have lost dash ten rupee note that you gave me, जो तुमने मुझे दिया वो दस रुपये मुझसे खो गए हैं, तो यहाँ पे द का यूज़ होता क्योंकि प्रॉपरली बताया गया है कि कौन सा दस रुपये खोया है। बट यहाँ बताया गया कि टेन रुपी नोट आपके पास गुम हो गया है, इट मीन्स हमें नहीं पता कौन से टेन रुपीज़ गुम हुए हैं, तो यहाँ पे आप ए का यूज़ करोगे। अगर स्पीच आधी है या सेंटेंस में प्रॉपरली नहीं बताया गया, पॉइंट आउट नहीं किया गया, तो ए का यूज़ होगा। सेंटेंस में प्रॉपरली बताया गया, पॉइंट आउट किया गया है, तो आप द का यूज़ करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन भी हमारा आर्टिकल का है, London is dash very costly place to live in. तो यहाँ पे हमने वेरी से पहले आर्टिकल यूज़ करना है। एक बात आप ध्यान में रख लो हमेशा, एक वर्ड है आपके पास यूजफुल, एक वर्ड है आपके पास वेरी, दोनों वर्ड से पहले ए आर्टिकल का यूज़ होता है। बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार यूजफुल आपका कहीं पे यूज़ होता है या फिर वेरी का अगर कहीं पे यूज़ होता है तो वहाँ पे आप उससे पहले हमेशा ए आर्टिकल का यूज़ करोगे। इट मीन्स यहाँ पे आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, London is a very costly place to live in. अगर यहाँ पे पूरा तरीके से पॉइंट आउट किया गया होता London is dash very costly place to live in the world, तो यहाँ पे आप द का यूज़ करते हैं, बट यहाँ पे आपका प्रॉपरली नहीं था तो ए का यूज़ हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है। His wife is dash European. तो जो यहाँ पे यूरोपियन है, इससे पहले आखिर कौन सा आर्टिकल यूज़ होगा ये आपने कमेंट बॉक्स में बताना, क्योंकि इसके बारे में हमने बहुत बार बात कर ली है अपने प्रीवियस वीडियो में भी और ऑनलाइन क्लासेस में भी कि जो यूरोपियन वर्ड है आखिर इससे पहले आपका कौन सा आर्टिकल यूज़ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आर्टिकल से ही है हमारा क्वेश्चन आपके पास, she bought dash ink pot yesterday. तो इंक पॉट से पहले जो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे आर्टिकल वो है हमारे पास एन इंक पॉट। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो ए है वो बिल्कुल सही है, she bought an ink pot yesterday. तो कहीं पे भी आपके पास वॉवल साउंड्स आती है, सबसे पहले देखना वॉवल वर्ड, वॉवल वर्ड में अगर वॉवल साउंड आ रही है तो, तो एन का यूज़ होगा। अगर वॉवल वर्ड है बट साउंड कॉन्सोनेंट आ रही है तो आप ए का यूज़ करोगे। और अगर आपके पास कहीं पे भी एच साइलेंट होता है, जैसे कि ओनर हो गया, तो उससे पहले क्या है आप एन का यूज़ करते हो, एन ओनर। तो याद रखना कहीं पे भी एच साइलेंट होगा उससे पहले हमेशा एन का यूज़ करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास आर्टिकल से क्वेश्चन है, व्हाट डैश ब्यूटीफुल फ्लावर। बहुत बार क्वेश्चन रिपीटेड है यहाँ पे, तो याद रखना ब्यूटीफुल से पहले भी आपका ए आर्टिकल यूज़ होता है। यूजफुल हो गया, वेरी हो गया, ब्यूटीफुल हो गया, इनसे पहले हमेशा ए आर्टिकल यूज़ होता है। व्हाट अ ब्यूटीफुल फ्लावर, तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है, इसको ध्यान में रखना आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी हमारा आर्टिकल से है। क्वेश्चन पास she is dash M A in economics. एक बात ध्यान रखना, आपके पास एब्रीवेशंस आती है जहाँ पे भी, जैसे कि डॉट है एम डॉट ए, तो एम का यूज़ कहीं पे भी होता है, एब्रीवेशन में एम का यूज़ कहीं भी होता है, उससे पहले हमेशा एन आर्टिकल आपका यूज़ होगा। तो इट मीन्स यहाँ पे आपका जो ऑप्शन ए है वो बिल्कुल सही है, she is an M A in economics. मैंने ऑनलाइन क्लासेस में बहुत बार बताया आपको और लेटर्स भी मैंने आपको लिखाया है आखिर कौन सी एब्रीवेशन से पहले एन का यूज़ होगा। तो इस बात को याद रखना, हमेशा एम से पहले हमेशा आपका एन आर्टिकल यूज़ होगा। अगर कई बार एच होता है, जैसे कि एच ई स्कूल बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है, एच ई, तो एच से पहले भी आपके पास हमेशा एन का आर्टिकल का यूज़ होगा। बट ध्यान देने वाली बात सिर्फ ये कि एब्रीवेशंस में ही ये काम करेगा, अगर एब्रीवेशंस नहीं है तो आप इस रूल को याद नहीं करना वहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे नरेशन से आया है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट स्पीच होती है हमारी। क्वेश्चन है आपके पास, Tina said, inverted comma start, आपकी जो स्पीच है जो शुरू हो गई है, I may postpone the trip to the next year. हमारे पास रूल है मे आपका चेंज होता है माइट में, तो सबसे पहला काम हमारा रहेगा माइट को फाइंड आउट करना। अगर हम माइट देखते हैं, दो ऑप्शन में यूज़ हुआ है, ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी। फिर हम बात करते हैं सेड। सेड आपका चेंज होता है सेड that में। अब देखो सेड that B में भी है, सी में भी है। लास्ट अगर हम अब यहाँ पे देखेंगे वो है नेक्स्ट ईयर। हमारे पास रूल है जब भी नेक्स्ट ईयर होता है या नेक्स्ट मंथ होता है या टुमारो होता है, यस्टरडे होता है, वो हमेशा चेंज होता है। नेक्स्ट आपका चेंज होता है हमेशा फॉलोइंग ईयर, तो सेम ही रहेगा। अब देखो जो बी है वहाँ पे तो नेक्स्ट ईयर ही लिखा है, it mean अब बी आपका नहीं रहा, अब सिर्फ सी ऑप्शन बेचता है हमारे पास फॉलोइंग ईयर। तो याद रखना नेक्स्ट कहीं भी होता है वहाँ पे हम फॉलोइंग का यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर हम टुमारो की बात करते हैं तो द नेक्स्ट डे आता है आपके पास, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। Tina said that she might postpone the trip to the following year. तो ध्यान देने वाली बात थी, सबसे पहले मे था तो माइट को फाइंड आउट करना था हमने, दो ऑप्शन में था, तब हमने सेड के ऊपर वर्क किया। अब सेड that, said that दोनों में था, तो लास्ट हमारे पास जो बचता था वो यही बचता था कि जो नेक्स्ट ईयर है वो चेंज हुआ है या फिर नहीं। आपने हमेशा चेंज करना है, अगर नाउ होता है वो भी आपका चेंज होता है then में। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, क्वेश्चन है आपके पास Harsh said will you accompany me there. तो यहाँ पे अगर हम बात करते हैं, एक तो क्वेश्चन वाचक चिन्ह है तो आस्क्ड का यूज होगा। दो ऑप्शन हमारे पास यहाँ पे ठीक जा रहे हैं, ऑप्शन ए ऑप्शन बी, क्योंकि यहाँ पे आस्क्ड आस्क्ड का यूज हुआ है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं जो हमारी स्पीच थी विल, हमारे पास रूल क्या है, अगर आपके पास विल और शैल होता है आप दो चीज़ को फाइंड आउट करते हो, वुड और शुड को। अब देखो वुड और शुड इन दोनों में से कौन सी चीज़ यहाँ पे यूज़ हुई है। अगर हम देखते हैं वुड का यूज़ यहाँ पे हमारे पास हुआ है सिर्फ ऑप्शन ए में, इट मीन्स ऑप्शन जो ए है आपका वो बिल्कुल सही है। Harsh asked me if I would accompany him there. तो आपने जब भी नरेशन को चेंज करना होता है बस रूल को ध्यान में रखना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो ये क्वेश्चन भी नरेशन का ही आपका है। She said inverted comma start, आपकी स्पीच शुरू हो गई है। My mother is cooking food. अब हम यहाँ पे रूल को अगर ध्यान देते हैं तो रूल हमारे पास है, कहीं पे भी is M R plus I N G होता है वो आपका चेंज होता है was were plus I N G में। सबसे पहला काम हमारा है अब यहाँ पे हमने देखना है कि वॉज का यूज़ कहाँ हुआ है। अगर हम देखते हैं ऑप्शन ए ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही जा रहा है, या तो ए या तो बी, क्योंकि दोनों में वॉज वॉज का यूज़ हुआ है। साथ में अब देखिए I N G का यूज़ हुआ है वॉज के बाद, तो वो भी हमारे पास हुआ है, वॉज कुकिंग वॉज कुकिंग। अब अगर सेट की बात करते हैं तो सेट आपका चेंज होगा सेट that set that, वो भी दोनों में है। बट हमने बात की है जो माय होता है वो आपका चेंज होता है हर या फिर हिम या फिर हिज में।
अकॉर्डिंग टू जिसके बारे में बात हो रही है। अगर शी की बात हो रही तो मतलब लड़की बोल रही है, तो लड़की काय में चेंज होगी, हर में। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन जो ए है वो बिल्कुल सही है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आर्टिकल से आया है। क्वेश्चन है आपके पास Ram Mohan is dash honest man. अगर हम इस क्वेश्चन की बात करते हैं जो ऑनेस्ट है, आखिर इससे पहले कौन सा आर्टिकल यूज होगा। हमारे पास रूल है अगर हमारे पास एच साइलेंट होता है और वॉवल साउंड आ रही होती है तो हम वहाँ पे एन आर्टिकल का यूज़ करते हैं। It means यहाँ पे आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है, Ram Mohan is an honest man. तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो ये वाला क्वेश्चन भी हमारे पास आर्टिकल से रिलेटेड है। आर्टिकल से रिलेटेड आपके पास हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इवन अगर हम टेट की बात करते हैं तो टेट में तो आपके पास ऑब्वियसली आर्टिकल से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वॉइस के बारे में भी हम बात करें तो वॉइस से भी पूछे जाते हैं, नरेशन के बारे में बात करें तो नरेशन से भी पूछे जाते हैं। क्वेश्चन आपके पास है honesty is dash best policy. अब यहाँ पे बेस्ट जो है इससे पहले हमने आर्टिकल यूज़ करना है और हमारे पास रूल है कहीं पे भी सुपरलेटिव डिग्री लगती है उससे पहले हम द आर्टिकल यूज़ करते हैं। It means यहाँ पे ऑप्शन सी बिल्कुल सही है आपके पास, honesty is the best policy. Next question ये भी आर्टिकल से है। क्वेश्चन है आपके पास he takes dash apple daily. अगर हम एप्पल की बात करते हैं तो यहाँ पे हमारे पास साउंड आ रही है वॉवल। हमारे पास रूल है अगर कहीं पे भी वॉवल साउंड्स आती है, एच साइलेंट होता है, हम एन आर्टिकल का यूज़ करते हैं। It means यहाँ पे आपका जो ऑप्शन ए है वो बिल्कुल सही है, he takes an apple daily. अगर आपके पास कोई चीज़ पॉइंट आउट की जाती है तो आप वहाँ पे द का यूज़ करते हो, या आपके पास कहीं पे कोई कॉन्सोनेंट साउंड आती है बट वर्ड आपका स्टार्टिंग हो रहा है वॉवल से, यानी कि ए ई आई ओ यू, इनसे वर्ड की स्टार्टिंग हो रही है बट साउंड आ रही है कॉन्सोनेंट, तो आप हमेशा वहाँ पे ए आर्टिकल का यूज़ करते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं, क्वेश्चन है आपके पास dash earth moves round the sun. हमारे पास द आर्टिकल यहाँ पे यूज़ होगा, the earth moves round the sun. तो ऑप्शन जो सी है आपका वो बिल्कुल सही है, क्योंकि रूल हमें बताता है इस ब्रह्मांड में कोई भी ऐसी वस्तु जो कि सिर्फ एक है या फिर यूनिक है उनसे पहले हम द आर्टिकल यूज़ करते हैं। जैसे कि मून हो गया, सन हो गया, अर्थ हो गया, स्काई हो गया, ये सब चीज़ें क्या है हमारे पास सिर्फ एक है और यूनिक है। पूरे ब्रह्मांड में एक चीज़ जो भी पाई जाती है उनसे पहले हम हमेशा द आर्टिकल का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आया हुआ है नरेशन से। क्वेश्चन है आपके पास Ranjan said inverted comma start, यानी कि जो आपकी स्पीच है वो शुरू हो गई है। सबसे मेन बात हमेशा स्पीच के ऊपर ध्यान देना सबसे पहले। You can not park here, साथ में जो एक्सक्लेमेशन है उसका साइन यहाँ पे यूज़ हुआ है। तो एक बात तो हमारे पास ध्यान देने वाले होती है, अगर लास्ट में क्वेश्चन वाचक चिन्ह होता है या फिर आप किसी के लिए प्रे कर रहे होते हो या फिर जो आपका साइन यहाँ पे यूज़ हुआ है तो हम उसको सबसे पहले प्रेफरेंस देते हैं।
तो और दूसरी बात जो ध्यान देने वाली है, स्पीच अगर हम पढ़ते हैं यहाँ पे, ये है आपके पास यू कैन नॉट, यानी कि कैन का यूज़ हुआ है। तो एक तो हम यहाँ पे कुड को फाइंड आउट करेंगे क्योंकि कैन आपका चेंज होता है कुड में। अब देखो ऑप्शन ए की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे मे का यूज़ हुआ है, तो ये तो नहीं होगा आपका। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन बी तो यहाँ पे आपके पास वॉज का यूज़ हुआ है, तो ये भी आपका ऑप्शन सही नहीं है। बट अगर हम बात करते हैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी, तो यहाँ पे आपके पास कुड नॉट का यूज़ हुआ है। अगर आपके पास कहीं पे कैन दिया गया होता है नरेशन में तो you have to use there could not. आपका जो कैन होता है वो चेंज होता है आपके पास कुड में, अगर कैन नॉट होता है वो चेंज होता है आपके पास कैन नॉट में। तो यहाँ पे हमारे पास सिर्फ एक लौता ऐसा ऑप्शन है ऑप्शन सी, जहाँ पे हमारे पास कुड नॉट का यूज़ हुआ है। इट मीन्स हमारा जो यहाँ पे ऑप्शन सी है वो बिल्कुल सही है। Ranjan exclaimed that I could not park there. और कभी भी आप जैसे कि आस्क का यूज़ होता है या फिर किसी के लिए विश मांगते हो या रिक्वेस्ट करते हो तो वहाँ पे कभी भी वो सिंगुलर फॉर्म में यूज़ नहीं होता है। हमेशा आपके वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है, यानी कि आस्क्ड, रिक्वेस्टेड, विश्ड, एक्सक्लेम्ड। तो कहीं भी अगर आस्क होता है या फिर आस्क होता है वो आपका ऑप्शन सही नहीं होगा। अगर आस्क्ड है तब जाके आपका वो ऑप्शन सही होगा। और ध्यान देना, अगर जैसे कि यहाँ पे है रंजन सेड, तो अगर सेड है और लास्ट में आपके पास क्वेश्चन वाचक चिन्ह होता तो यहाँ पे आस्क्ड आता, रंजन आस्क्ड, बट यहाँ पे तो नहीं था क्वेश्चन वाचक चिन्ह, तो यहाँ पे एक्सक्लेम्ड आया, तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन सी है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन भी हमारे पास नरेशन से आया है। क्वेश्चन है आपके पास the lawyer said inverted comma start, यानी कि आपकी जो स्पीच है वो स्टार्ट हो गई है। The law always believed in the evidence. अगर हम अपनी स्पीच के बारे में बात करते हैं यहाँ पे, तो ये एक रियलिटी है, ट्रुथ है। जो लॉ है वो विश्वास किसके ऊपर करता है, जो सबूत है, जो आपके एविडेंस है उसके ऊपर। तो हमारे पास कभी भी रियलिटी होती है या प्रोवर्ब्स का यूज़ होता है या फिर आपकी कोई हैबिट्स होती है या फिर कोई हिस्टोरिकल इवेंट्स होते हैं, वो एज इट इज़ सेम रहते हैं। अगर आपके पास वहाँ पे एस का यूज़ हुआ जैसे कि ऑलवेज, तो ऑलवेज ही लगेगा वहाँ पे। आप ना तो कभी जैसे बिलीव्स है यहाँ पे, तो यहाँ पे बिलीव नहीं यूज़ होगा, बिल्कुल सेम रहेगा। तो सबसे पहला काम है हमारे पास यहाँ पे देखना कि जो आपका द लॉयर सेड है तो सेड दैट का यूज़ ही हुआ है और सेड दैट आपके पास सारे ऑप्शन में है। नेक्स्ट काम जो हमारे पास रहता है वो देखो आपके पास है जो बिलीव्स है, जो वर्ब है, वहाँ पे आपके पास बिलीव तो नहीं कहीं यूज़ हुआ। तो अगर हम बात करते हैं ऑप्शन ए, वहाँ पे बिलीव्ड है तो ऑप्शन ए तो नहीं है। ऑप्शन बी में सिर्फ बिलीव है बट यहाँ पे एस का यूज़ हुआ है तो ऑप्शन बी भी नहीं है। ऑप्शन सी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपके पास बिलीव्स का यूज़ हुआ है। ऑप्शन डी की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पे भी बिलीव्ड का यूज़ हुआ है। इट मीन्स यहाँ पे एक लौता आपका सही ऑप्शन जा रहा है, वो है ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि ये बिल्कुल एज इट इज़ सेम लिखा गया है।
The lawyer said that the law always believes in the evidence. और ये हमारी रियलिटी थी, ट्रुथ था, तो ये बिल्कुल सेम रहना था, यहाँ पे कोई चेंज नहीं होना था। तो इस क्वेश्चन का आपका ऑप्शन जो सी है वो बिल्कुल सही है। तो आज के वीडियो में तो बस इतना ही। आई होप कि आज की वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी और आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना, साथ ही साथ अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।